हेलो मेरे प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत ही अच्छे लेवल की चल रही होगी। बच्चा आज की इस वीडियो के अंदर जो हम बातचीत करेंगे वो उत्तर प्रदेश लेखपाल से रिलेटेड होने वाली है, ठीक है। उत्तर प्रदेश लेखपाल से रिलेटेड होने वाली है और gramin parivesh की ये वीडियो है जिससे कि आप सभी जानते हैं, ठीक है, जिसके लिए आप यहाँ पर आए हैं, वही सारी बातचीत हम करने वाले हैं। अब मेरे से यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि हमने डे फर्स्ट की जो वीडियो है वो कल आपको प्रोवाइड कराई थी और अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसको भी देखिएगा, क्योंकि उसके अंदर जो हमने बातचीत की है वो कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वो बेसिक चीज़ें बताती है कि कैसे एक गांव बनता है, कैसे एक gram बनता है, ठीक है। तो गांव के बारे में अगर आप जानेंगे तो उसी वीडियो को आप देख सकते हैं, जिससे आपको बहुत कुछ गांव के बारे में सीखने को मिलेगा। और मैं आपको बता दूं कि आज की ये वीडियो और कल की ये वीडियो, आज की ये वीडियो और कल की वो वीडियो, इन दोनों को मिलाकर जो भी एमसीक्यूज क्वेश्चन बनेंगे उन एमसीक्यूज क्वेश्चंस को मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा कल के टाइम पर, ठीक है। इसी टाइम में आपको एमसीक्यूज क्वेश्चन मिल जाएंगे और वो क्वेश्चन होंगे जो प्रीवियस ईयर में एग्जामिनर ने पूछे हैं। आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि कैसे एग्जामिनर क्वेश्चन को बनाता है और जो हम पढ़ा रहे हैं या जो हम समझा रहे हैं उस क्वेश्चन का कहीं ना कहीं या उन क्वेश्चंस का इनसे कुछ ना कुछ लिंक है, तभी हम इन चीज़ों को लेकर आ रहे हैं, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि ढूंढनी पड़ रही हैं और ढूंढने के बाद आपके लिए तैयार की जा रही हैं। तो मेरे बच्चे लेखपाल टू का जो दूसरा वीडियो है, लेखपाल का gramin parivesh का जो दूसरा वीडियो है, इसके अंदर जो हम बातचीत करेंगे वो ग्राम्य विकास की ही करेंगे, लेकिन किस संदर्भ में? भारत के संदर्भ में, या यूं कह सकते हैं कि भारत के रेस्पेक्ट में जो गांव का विकास होता है वो किस तरीके से होता है, ये सारी हम बातचीत समझने की कोशिश करेंगे। अब यहाँ पर एक आपको डायग्राम सा दिखाई दे रहा है, ये व्यक्ति से शुरू हो रहा है, मंडल पे खत्म हो रहा है, नहीं मंडल नहीं अभी और आगे है, राज्य, राज्य पर खत्म हो रहा है, ठीक है। तो व्यक्ति से शुरू हो रहा है और राज्य पर खत्म हो रहा है। तो राज्य कौन सा? राज्य हम लेंगे यहाँ पर उत्तर प्रदेश। राज्य कौन सा लेंगे? तो राज्य हम लेंगे उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश से ही हम लेके चलेंगे कि भैया उत्तर प्रदेश अगर राज्य है तो उसमें मंडल क्या होता है, जिला क्या होता है, तहसील क्या होता है, ब्लॉक क्या होता है, gram samaz तो हम समझ चुके हैं, बस हमें यहाँ देखना है कि उत्तर प्रदेश के रेस्पेक्ट में कैसी है, भारत के संदर्भ में कैसी है। अब कोई भी राज्य है मेरे बच्चे, कोई भी राज्य है तो कैसे कैसे बनता है, आओ वो सारी चीज़ें देख लेते हैं। एक राज्य का निर्माण किससे होता है? मंडलों से मिलकर होता है। उत्तर प्रदेश राज्य की बात कर रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए कितने मंडल हैं उत्तर प्रदेश में, तो सभी जानते हैं इस क्वेश्चन का आंसर कि 18 मंडल हैं उत्तर प्रदेश के अंदर, ठीक है। कितने? 18 मंडल हैं उत्तर प्रदेश के अंदर, और एक मंडल में 3-4 जिले होते हैं, 3 या 4 जिले होते हैं, और उन जिलों को मिलाकर मंडल कहा जाता है। तो अगर हम देखें कि हमारे उत्तर प्रदेश राज्य के अंदर कितने जिले हैं, तो बच्चे याद रखेंगे, सभी जानते होंगे इस क्वेश्चन का आंसर भी, तो 75 जिले हैं। कितने? 75 जिले हैं। और उसके बाद अगर हम बात करें तहसील की, तो तहसील की अगर हम बात कर रहे हैं तो तहसील क्या होती है? जिले से छोटे स्तर पर होती है तहसील।
और तहसील एक ऐसा स्थान होता है जहां पर रेवेन्यू क्या होता है, इकट्ठा किया जाता है। बात समझ में आ गई? तहसील स्तर पर ही क्या बनेगा व्यक्ति, लेखपाल बनेगा। आप क्या बनेंगे, लेखपाल बनेंगे तहसील स्तर पर। तो तहसील अगर देखी जाए तो हमारे उत्तर प्रदेश के अंदर कितनी तहसील हैं, तो भैया ध्यान रखेंगे लगभग लगभग 350 तहसील हैं। कहाँ? उत्तर प्रदेश के अंदर 350 तहसील हैं। तो राज्य से बना, राज्य किससे बना है? मंडल से बना है। मंडल किससे बना है? जिले से बना है। मंडल किससे बना है? जिले से बना है। और जिला किससे बना है? तो तहसील को मिलाकर जिला बना है। एक जिले के अंदर 3 से 4 तहसील हो सकती हैं। उसके बाद यहाँ देखें ब्लॉक खंड या ब्लॉक, या इसको क्या कह रहे हैं, खंड भी कह रहे हैं, ब्लॉक या खंड कह रहे हैं। तो ब्लॉक और खंड से मिलकर, ब्लॉक या खंड से मिलकर क्या बनती हैं, तहसील बनती हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, ध्यान रखिए ऐसा नहीं है। हम ये कह सकते हैं कि भाई जो तहसील है यहीं पर क्या होता है, ब्लॉक होता है। हाँ, हो सकता है एक तहसील में 2 ब्लॉक हों, एक तहसील में 3 ब्लॉक हों, ये भी जरूरी है। लेकिन ये हम नहीं कह सकते कि ब्लॉक को मिलाकर खंड बना जाता है, क्योंकि ब्लॉक की परिभाषा थोड़ी सी अलग है। अलग क्या है, देखो तहसील की परिभाषा क्या है, तो तहसील की परिभाषा बेटा यह है कि वर्तमान समय में राजस्व इकट्ठा करने के लिए या राजस्व की जो भौगोलिक इकाई है वो क्या होती है, तहसील होती है। वो क्या होती है, तहसील होती है। लेकिन अगर हम वर्तमान समय में ब्लॉक की बात करें तो ब्लॉक क्या होता है मेरे बच्चे, ध्यान रखेंगे ब्लॉक होता है आपका कि Gramin vikas के लिए जो भौगोलिक इकाई है। देखो राजस्व के लिए भौगोलिक इकाई क्या कहलाई, तहसील। लेकिन अगर हम Gramin vikas की बात करें तो Gramin vikas के लिए बनाई जाती है ब्लॉक। तो कोई भी अगर विकास का कार्य होगा या विकास के लिए कोई भी योजनाएं सरकार के द्वारा लाई जाएंगी तो वो किस स्तर पर दी जाएंगी, किस स्तर पर पेश की जाएंगी, ब्लॉक स्तर पर। अब ब्लॉक प्रमुख होता है ना, तो वो इस ब्लॉक का प्रमुख होता है, वो इस ब्लॉक का प्रमुख होता है। तो ब्लॉक प्रमुख जनता के द्वारा चुना जाता है। जब हम पढ़ाएंगे त्रिस्तरीय पंचायत राज तो उस समय आपको बताएंगे कि ब्लॉक प्रमुख कैसे बनते हैं और कैसे उनको नियुक्त निर्वाचित किया जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ब्लॉक स्तर पर एक बीडीओ की वैकेंसी आती है और बीडीओ को नियुक्त किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा। ये बीडीओ का एक, यानी कि सरकार का एक अधिकारी होता है बीडीओ, और यहीं पर एक वैकेंसी बीडीओ की भी होती है। तो इसको हम कहते हैं ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर। इसको क्या कहते हैं, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर। और इस वाले बीडीओ को हम कहते हैं विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर। तो ये जो ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर है ये क्या कर रहा होता है, तो बच्चे ध्यान रखेंगे पूरे ब्लॉक को संभाल रहा होता है। और ब्लॉक, ये जो बीडीओ है विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर, ये एक गांव को संभाल रहा होता है। इसको हम gram सचिव भी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चे, इसको हम gram सचिव भी कहते हैं, जो प्रधान के साथ रहता है, ठीक है। किसके साथ रहता है ये, प्रधान के साथ रहता है। प्रधान से मतलब सारे जो विकास के काम आते हैं गांव-गांव तक पहुंचाने का काम बीडीओ का होता है। लेकिन अगर हम बात करें रेवेन्यू इकट्ठा करना, तो रेवेन्यू इकट्ठा करने का, पैसा इकट्ठा करने का जो काम होता है वो लेखपाल का होता है। अब पैसा कैसे इकट्ठा होता है सर? तो बेटा आप सभी जानते हैं कि अगर आप कोई भी डॉक्यूमेंट बनवाएंगे, कोई भी कागजात बनवाएंगे, तो आप किससे बनवाएंगे? लेखपाल से बनवाएंगे। कोई भी डॉक्यूमेंट अगर आप बनवाएंगे तो वो किससे बनवाएंगे? लेखपाल से बनवाएंगे। तो ये सबका जो पैसा है वो किसके खाते से जाता है या किसके थ्रू जाता है? तो लेखपाल के थ्रू जाता है, राजस्व के रूप में किसको जाता है? तो ये राज्य की सरकार को जाता है। मान लीजिए यहाँ पर यूपी की हम बात करें तो यूपी गवर्नमेंट के अकाउंट में जाता है। बात समझ में आ गई? तो लेखपाल क्या कर रहा है? रेवेन्यू इकट्ठा करने का काम, काम कर रहा है। प्लस साथ में ये और क्या करता है, ये ये भी करता है कि ये पैसे को इकट्ठा तो करता है, पैसे की देखरेख भी करता है या कागजात की देखरेख भी करता है। होता है ना जैसे तुम्हारे यहाँ या गांव में किसी भी अगर किसी लड़की की शादी हो जाए, किसी लड़की की शादी हो जाए तो उस लड़की की शादी के बाद अब इसका जो डॉक्यूमेंट बनेगा कौन सा, स्थायी वाला, वो किस गांव का बनेगा? तो बेटा ध्यान रखेंगे वो उस गांव का बनेगा जहां इस लड़की की शादी हुई है। तो उस क्षेत्र के लेखपाल को इस क्षेत्र के लेखपाल के द्वारा एक लेटर भेजा जाता है कि भाई हाँ ये लड़की हमारे यहाँ से तुम्हारे यहाँ गई है। कोई बात समझ में आई आपको? बिल्कुल अच्छी बात है। तो ये लड़की हमारे यहाँ से कहाँ गई है? तुम्हारे यहाँ गई है, ठीक है, इसके डॉक्यूमेंट्स अब वहाँ बनेंगे। तो ये तो मैंने एक एग्जाम्पल दिया है, लड़की हो या कोई लड़का हो या कोई भी हो, कोई भी व्यक्ति का आय जाति निवास इनकम, आय जाति हो, आय में हो गया होता ना स्थायी, और आपका और क्या बनता है भैया, कास्ट सर्टिफिकेट जाति वाला, है ना। तो आय जाति इनकम ये तीन ही होते हैं, आय जाति और निवास, तीन नहीं, मतलब तीन कौन से हैं, एक आय है, एक जाति है और एक आपका निवास है, ये चार होते हैं, ठीक है। एक, एक कौन सा है, निवास है, ये चार, चार कह रहा हूँ मैं, तीन होते हैं। और साथ में जन्म प्रमाण पत्र, मृत्यु प्रमाण पत्र, जना कितने प्रकार के हों मैं, तो वो तुम टेंशन ना लो, वो तुम टेंशन ना लो, ये यहाँ पर हमारा टॉपिक नहीं है। हमारा टॉपिक ये है कि लेखपाल का काम क्या है। लेखपाल का काम है लेखा जोखा रखना, और वो किस स्तर पर, तहसील स्तर पर काम करता है। लेकिन जो बीडीओ होता है, विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर, तो ये ब्लॉक स्तर पर काम करता है। तो कहने का मतलब ये है कि ब्लॉक्स को मिलाकर तहसील बनाई जा सकती है, ये भी हम कह सकते हैं, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि तहसील के बराबर जैसी ही क्या होती है, ब्लॉक होती है। बस तहसील क्या है, राजस्व इकट्ठा करने की भौगोलिक इकाई है, ब्लॉक क्या है, विकास करने की भौगोलिक इकाई है। बोलो बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? अब यूपी में 350 तहसील हैं, लेकिन अगर हम ब्लॉक की बात करेंगे तो बेटा याद रखें ब्लॉक कितने हैं, ब्लॉक हैं आपके 823 माने जाते हैं। कितने? 823 माने जाते हैं। अगर हम लगभग में बात करें तो 820 ब्लॉक हैं। अब ऑप्शन आपसे कैसे क्वेश्चन आज कैसे पूछेगा, ऑप्शन देके कि भैया बताओ कितने ब्लॉक हैं उत्तर प्रदेश में, तो आपको जो ऑप्शन मिलेंगे या तो वो 820 ऑप्शन मिलेगा, या फिर वो आपको 900 ऑप्शन देगा, या 1000 देगा, या 500 देगा, जो भी दे दे, 1000 दे दे या 500 दे दे, जो भी ऑप्शन दे दे। तो 800 के 20 के करीब अगर उसने मान लो 820 की जगह 23 दे दिया, 820 की जगह उसने 825 दे दिया, तो क्या हम छोड़ के आएंगे? नहीं, हम करके आएंगे। 820 के आसपास का कोई नंबर अगर हमें मिल रहा है तो इसका मतलब वही हमारा क्या है, आंसर है। बात समझ में आ गई। अब इसके बाद हम देखते हैं gram samaz. तो gram samaz क्या होता है भैया? gram samaz हमने कल की वीडियो में आपको बताया है कि gram samaz की परिभाषा क्या है, gram कैसे बनता है, समाज क्या होता है, वो हमने कल की वीडियो में बताया, बताया है। जिन्होंने देखी है उनके लिए बहुत ज़्यादा शुभकामनाएं, मतलब बहुत अच्छी बात है कि वो देख के आए हैं। अब लेकिन अगर हम देखें भारत में कितने gram हैं, तो बेटा भारत में कितने gram हैं, तो ध्यान रखेंगे भारत में गांव हैं छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ तीस गाँव। कितने? छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ तीस गाँव हैं। सर क्या इनकी पीडीएफ हमें मिलेगी? हाँ बच्चा बिल्कुल मिलेगी, इसकी पीडीएफ आपको ज़रूर मिलेगी। और पीडीएफ कहाँ मिलेगी? टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में नीचे है, या फिर आप जाके सर्च भी कर सकते हैं ज्ञान विद Arun. अभी एक ही चैनल खुलेगा, ज़्यादा सब्सक्राइबर भी नहीं है, तुम जैसे भाई हैं सारे तुम्हारे ही, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल को जाके ज्वाइन कर लेंगे, वहाँ पर आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक। अब इसके बाद आगे देखने की कोशिश करते हैं, आगे समझते हैं। gram samaz अगर हमने भारत के रिस्पेक्ट में देखा तो छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ तीस हैं, लेकिन अगर हम देखें उत्तर प्रदेश में कितने gram samaz हैं, तो उत्तर प्रदेश में बेटा चौरानवे हज़ार नौ सौ इकतालीस gram samaz हैं, ठीक है, चौरानवे हज़ार नौ सौ इकतालीस gram samaz हैं। अच्छा, कुछ का डाउट ये बन सकता है कि सर आपने कल तो gram पंचायत बताई थी और वो बताई थी कितनी, लगभग अट्ठावन हज़ार एक सौ चौहत्तर के आसपास, एक सौ पिछहत्तर के आसपास आपने बताई थी। तो बेटा gram पंचायत और gram samaz में अंतर होता है। gram पंचायत क्या होता है? ज-, gram पंचायत होता है जहां पर प्रधानी के इलेक्शन वगैरह किए जाते हैं और दो या तीन गांव मिलाकर एक gram पंचायत बनाई जा सकती है, नो डाउट। अगर gram की या गांव की जनसंख्या कम है तो gram पंचायत इकट्ठी करके बनाई जा सकती हैं। दो छोटे-छोटे गांव मिलाकर gram पंचायत या तीन छोटे-छोटे gram मिलाकर gram पंचायत बनाई जा सकती है, gram samaz मिलाकर gram पंचायत बनाई जा सकती है। इसके बाद देखें मोहल्ला या टोला, ये टोला लिखा हुआ है, ठीक है, क्या लिखा हुआ है? टोला। कई जगह मोहल्ले के हैं, कई जगह टोला के हैं, तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, है ना। तो देखो मोहल्ला या टोला, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, दोनों का नाम एक ही है। और अगर आप पूछने लग जाएं कि बताइए सर उत्तर प्रदेश में कितने मोहल्ले हैं, अरे तुम्हें यही ना पता होगा तुम्हारे गांव में कितने मोहल्ले हैं, तो उत्तर प्रदेश में कोई तुमसे नंबर नहीं पूछने वाला है, किसी भी भारत में या कहीं भी तुमसे नंबर नहीं पूछने वाला। बस मोहल्ला क्या होता है कि जहां दस लोग एक ही गली में रहते हैं तो वो मोहल्ला बन जाता है, या एक जाति का एक समाज का जो क्या बन जाता है, मोहल्ला बन जाता है। तो ये तो तुम अच्छी तरीके से जानते हो, तुम गाँव के बच्चे हो सब, हम भी गाँव से जुड़े हुए हैं, तो हमें सबको पता है कि मोहल्ला क्या है, टोला क्या है। gram samaz की बस थोड़ी सी टेक्निकल परिभाषा हमें देखनी है, तो वो कल की वीडियो में आपको मिल रही है और मैंने यहाँ भी थोड़ी बहुत बता दी है। ब्लॉक की भी टेक्निकल परिभाषा थोड़ी सी यहाँ पे आपको रिलेवेंट करना है, ठीक है। अब उसके बाद परिवार क्या होता है। अच्छा, अगर आपसे भारत में पूछ लिया जाए कि भारत की या समाज की सबसे छोटी इकाई क्या है, तो भारत की या समाज की सबसे छोटी इकाई परिवार होती है बच्चे। भारत की या समाज की सबसे छोटी इकाई क्या होती है, तो वो होती है परिवार, ठीक है। क्वेश्चन अगर पूछ ले कि सबसे छोटी इकाई समाज की कौन सी है, तो वो परिवार है। किसकी? समाज की। और अगर हम बात करें किसी राज्य में, किसी राज्य में सब, किसी राज्य की छोटी इकाई क्या हो सकती है, तो वो होती है गांव, ठीक है, gram samaz. राज्य की छोटी इकाई gram samaz, लेकिन भारत की सबसे छोटी इकाई और राज्य की भी सबसे छोटी इकाई पूछ ले तो मोहल्ला होती है, टोला, वो सॉरी परिवार होती है, मोहल्ला नहीं परिवार होती है।
उसके बाद व्यक्ति, व्यक्ति तो सभी जानते हैं, एक परिवार में जो व्यक्ति रहता है वो व्यक्ति है, समझ गए, एक परिवार में जो व्यक्ति रहता है वो व्यक्ति है। अब चार व्यक्ति या पांच व्यक्ति से मिलकर एक परिवार बनता है। अब चार पांच परिवार मिलकर क्या बनता है, मोहल्ला बनता है। चार पांच मोहल्ले मिलकर gram samaz बनती है, gram samaz मिलकर ब्लॉक बनते हैं, ब्लॉक से तहसील बन भी रही है और दूसरे रेस्पेक्ट में देखें तो नहीं भी बन रही है, तहसील ब्लॉक एक ही बराबर के दर्जे के काम हैं इन दोनों में। और तहसीलों से मिलाकर जिला, जिलों से मिलाकर मंडल, मंडल से मिलाकर राज्य। मुझे समझ में आई ये बात तो तुम लोगों को भी जरूर ये बात समझ में आ चुकी होगी, ठीक है। बोलो, अगर इतनी बात समझ में आई है तो फटाफट से क्या कर देना है आप लोगों को, फटाफट से आपको इस वीडियो को शेयर कर देना है, लाइक कर दो जल्दी फटाफट। अगर कोई कमेंट है तो कमेंट करके हमें बता सकते हैं, कोई भी डाउट है तो, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। और बेटा इनकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, इनकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, ठीक है। ये क्या हो गया, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, अरे ये क्या हो गया, ठीक है चलिए वो लिखा हुआ गया हो गया, लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ पर सारी डिटेल लिखी हुई है, आप इस लिखी हुई डिटेल को पढ़ सकते हैं टेलीग्राम चैनल से, ठीक है, पीडीएफ डाउनलोड करके। अब ये देखें भारत में कुल कितने गांव हैं, ये लिख रखा है छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ तीस हैं। भारत में ग्राम पंचायत कितनी है तो दो लाख चालीस हज़ार दो सौ दो हैं। उत्तर प्रदेश में gram samaz नौ हज़ार सॉरी चौरानवे हज़ार नौ सौ इकतालीस हैं। उत्तर प्रदेश में ग्राम पंचायत जो हैं वो उनसठ हज़ार के करीब मानी जाती हैं, अट्ठावन हज़ार एक सौ चौरानवे या अट्ठावन हज़ार एक सौ पिछहत्तर भी इसकी डिटेल जो है वो इस तरीके से मानी जाती है। और बेटा ध्यान रखें ये जो आंकड़े हैं वो 2011 की जनगणना के अनुसार हैं। भारत में गांव में निवास करने वाली जनसंख्या कितनी है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर देते हैं। और ध्यान रखना कि ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा डायरेक्ट कि भारत में गांव में निवास करने वाली जनसंख्या अगर प्रतिशत के रूप में पूछे तो अड़सठ दशमलव आठ प्रतिशत, और आपसे पूछे किसके रूप में, संख्या के रूप में पूछे तो संख्या बेटा याद रखेंगे तिरासी दशमलव तीन करोड़ ग्रामीण हैं कहाँ, भारत के अंदर। तीन यानी कि तिरासी दशमलव तीन करोड़ ग्रामीण हैं कहाँ, भारत के अंदर ये संख्या है। समझ में आ गई बात। अब आगे दो तीन परिभाषा और लिखी हुई हैं और इन परिभाषा को समझने की प्रयास करते हैं। देखो परगना क्या होता है, तहसील ब्लॉक की परिभाषा मैं आपको बता चुका हूं कि राजस्व की जो भौगोलिक इकाई है वो क्या है, तहसील है। और राजस्व ग्रामीण विकास के लिए जो भौगोलिक इकाई है, गांव के विकास करने के लिए जो भौगोलिक इकाई है वो ब्लॉक है। और परगना की बात करें तो सल्तनत काल, मुगल काल या ब्रिटिश काल, जैसे भारत अब आज़ाद हुआ नाइनटीन फोर्टी, नाइनटीन फोर्टी सेवन को जो भारत आज़ाद हुआ उससे पहले की कंडीशन अगर हम देखें तो तहसील को ही क्या कहा जाता था, परगना कहा जाता था, तहसील को ही परगना कहा जाता था। तो उस समय राजस्व इकाई या प्रशासनिक इकाई जो कहलाती थी वो परगना कहलाती थी, बस इतना ध्यान रखेंगे। आज की डेट में जो राजस्व भौगोलिक इकाई है वो तहसील है और विकास की जो इकाई है वो कौन सी है, ब्लॉक है। इतनी बात समझ में आई। चलिए आगे देखते हैं। आगे आपसे क्या पूछा है, राजस्व परिषद की परिभाषा। देखो राजस्व परिषद ये थोड़ा सा डिफेंस टॉपिक है, इसको समझने की कोशिश करते हैं।
बेटा राजस्व परिषद क्या होता है कि राज्य संबंधी अगर कोई विवाद है, जैसे राज्य में क्या होता है कई बार विवाद हो जाता है ना, तो राज्य संबंधी, राजस्व संबंधी, राज्य नहीं राजस्व संबंधी, जब कोई रेवेन्यू के मामले में विवाद होता है कि लो साहब हमारा लेखपाल ये डॉक्यूमेंट नहीं बना रहा, या हमारा जो लेखपाल है इसने ये कागज़ गड़बड़ कर दिया, या फिर हमारे लेखपाल ने हमसे ज़्यादा पैसा ले लिया, अब हमें पैसा वापस चाहिए, वो पैसा हमसे नहीं दे रहा है, या फिर हमें कोई भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति हमें जो सरकारी है और वो हमें परेशान कर रहा है, तो परेशानी को दूर करने के लिए एक न्यायालय बना होता है, एक कोर्ट बना होता है, जिसको हम कहते हैं राजस्व परिषद। क्या कहते हैं इसको? राजस्व परिषद कहते हैं, या इसे राजस्व न्यायालय भी कह सकते हैं। इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसे राजस्व न्यायालय भी कह सकते हैं। तो ध्यान रखेंगे कि राजस्व न्यायालय क्या होता है। और उत्तर प्रदेश में कुल राजस्व न्यायालय हैं छब्बीस सौ इक्यावन। कितने? दो हज़ार छः सौ इक्यावन कहें या छब्बीस सौ इक्यावन कहें। तो राजस्व संबंधी विवाद निपटाने के लिए शीर्ष न्यायालय क्या कहलाता है? राजस्व परिषद कहलाता है। और उत्तर प्रदेश में कुल राजस्व न्यायालय कितने हैं? छब्बीस सौ इक्यावन हैं। ये परिभाषा आपको याद कर लेनी है, क्योंकि एग्जामिनर आपसे पूछेगा कि बताइए जहां पर राजस्व संबंधी विवाद निपटाए जाते हैं वो जगह क्या कहलाती है? तहसील कहलाती है, परगना कहलाती है, ब्लॉक कहलाती है, या राजस्व परिषद कहलाती है। तो वो क्या कहलाती है? राजस्व परिषद कहलाती है। बहुत बढ़िया। चलिए बेटा आगे देखते हैं। आगे पूछ, देखो ये टॉपिक पॉइंट क्या दे रखा है कि अगर राजस्व परिषद का प्रशासनिक हेडक्वार्टर पूछ ले आपसे, हेडक्वार्टर मतलब मुख्यालय पूछ ले, तो मुख्यालय प्रशासनिक कौन सा है? लखनऊ है। कौन सा है बेटे? लखनऊ है।
और अगर आपसे न्यायिक हेडक्वार्टर, न्यायिक मुख्यालय पूछ ले तो वो कौन सा है? प्रयागराज है। कौन सा है बेटे? प्रयागराज है। और राजस्व विभाग का सबसे छोटा अधिकारी कौन होता है? तो राजस्व विभाग का सबसे छोटा अधिकारी लेखपाल होता है। मैं पहले भी बता चुका हूं, राजस्व विभाग का सबसे छोटा अधिकारी लेखपाल होता है। जैसे उत्तर प्रदेश पुलिस के अंदर, पुलिस के अंदर कौन होता है? एसआई। वैसे ही क्या होता है, ये भी एसआई के रूप में काम करता है, सब इंस्पेक्टर के रूप में काम करता है, ठीक। लेकिन इससे भी छोटा एक होता है अमीन, पर अमीन को मतलब यहाँ पर हम आधिकारिक रूप से वैल्यू नहीं दे रहे हैं। तो अमीन क्या होता है, बस ये पैसे की उगाई करने के लिए जाता है, पैसा उगाने का काम होता है अमीन का, लेकिन पैसे का लेखा जोखा रखने का काम होता है लेखपाल का। इसलिए हम कहते हैं कि राजस्व विभाग का सबसे छोटा अधिकारी कौन होता है? लेखपाल होता है। बात समझ में आ गई, लेखपाल होता है। अब आगे देखते हैं, देखो यहाँ पर गांव के प्रकार दे रखे हैं, गांव के प्रकार दे रखे हैं बेटा, कितने हैं गांव के प्रकार, वो समझने की कोशिश कर लेते हैं। देखो गांव के प्रकार चार होते हैं, बेसिकली रूप से कितने होते हैं? चार होते हैं। पहला है कृषि कार्य वाले गांव। अब कृषि कार्य वाले गांव कौन से होते हैं? जहां पर क्या की जाती है? कृषि की जाती है। लोग क्या होते हैं? टोटली डिपेंड होते हैं कृषि पर, एग्रीकल्चर पर। तो टोटली डिपेंड किस पर हैं? एग्रीकल्चर पर हैं। टोटली की स्पेलिंग सही है गलत है जो भी है, चलो ठीक है। कुल यानी कि सारे, लगभग लगभग सारे, सारे का मतलब यहाँ पर 90% प्लस, 90% प्लस अगर खेती पर डिपेंडेंट है किसी गांव के, तो वो लोग कैसे गांव का निर्माण करते हैं? कृषि कार्य वाले गांव का निर्माण करते हैं, ठीक। दूसरा एक गांव होता है गैर कृषि कार्य वाले गांव। अब सर ये क्या होते हैं? तो भैया ऐसे गांव जो, ऐसे गांव जहां के लोग रहते तो गांव जैसे माहौल में हैं। गांव का माहौल क्या होता है? सीधे साधे लोग, सज्जन से लोग, प्यारे से लोग, भोले भाले, एक दूसरे को जानने वाले, है ना। गांव क्या छोटा सा आकार होता है, आगे बताएंगे। तो गांव में लोग एक दूसरे को बाई फेस जानते हैं। तो अगर ऐसी कोई जगह है जो गांव कहला रही है, लेकिन वहां पर लोग क्या कर रहे हैं, खेती कम कर रहे हैं, ना के बराबर खेती कर रहे हैं। कितनी? ना के बराबर खेती करते हैं। बाकी वो करते क्या हैं, वो शहर जाके पैसा कमाते हैं। क्या करते हैं? शहर जाके पैसा कमाते हैं। तो वो गांव क्या कहलाता है आपका? गैर कृषि वाला गांव कहलाता है। तो सर उपनगरीय गांव क्या होता है? तीसरा प्रकार है उपनगरीय गांव। तो बेटा उपनगरीय गांव वो होते हैं जो गांव नगर की सीमा से सटे होते हैं, ठीक है। नगर की सीमा से क्या होते हैं? सटे होते हैं, या फिर वहाँ की जो सुख सुविधाएं होती हैं वो लगभग लगभग नगर जैसी हो जाती हैं, गांव जैसी कम रह जाती हैं, नगर जैसी ज़्यादा हो जाती हैं, कि वहाँ पर सारे सामान उपलब्ध हो जाते हैं, लोगों को बाहर जाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। गांव नगर के समीप होते हैं, निक-, निकट होते हैं ना। इनको हम बड़े रूप से कस्बा भी कह देते हैं। क्या कह देते हैं इनको? हम बड़े रूप से कस्बा भी कह देते हैं। तो ध्यान रखेंगे कि गांव उपनगरीय कौन से होते हैं? जो कस्बे जैसे होते हैं, जहां पर नगर जैसी सुविधाएं मिलनी शुरू हो जाती हैं और नगर की सीमा से वो सटे होते हैं। चौथा गांव है हमारा औद्योगिक गांव। तो औद्योगिक गांव कौन सा हो भैया, ध्यान रखेंगे। औद्योगिक गांव वो होता है जैसे जहां पर किसी गांव में मान लो फैक्ट्री लग गई, कोई बहुत बड़ा आदमी है, पैसे वाला है, वो क्या चाहता है कि मैं कोई फैक्ट्री शुरू करूं, तो फैक्ट्री शुरू करने के लिए वो जाता है गांव की तरफ, क्योंकि गांव में ज़मीन सस्ती मिल जाती है, वही वो अपना मुनाफा ज़्यादा देखेगा ना, ज़मीन सस्ती मिल जाती है, रोड के किनारे गांव हो तब और ज़्यादा बढ़िया अच्छी बात है। तो ज़मीन सस्ती मिल जाए और वहाँ पर फैक्ट्रियाँ लग जाएँ, एक दो फैक्ट्री लग जाएँ, तो उस गाँव को हम क्या कह देते हैं, औद्योगिक गाँव कहते हैं। और ध्यान रखना, औद्योगिक गाँव की विशेषता ये होती है कि यहाँ के लोग उन्हीं फैक्ट्रियों में काम करना शुरू कर देते हैं, बाकी कृषि पर इतने डिपेंडेंट ना रह जाते। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो कृषि पर डिपेंडेंट इनकी कम हो जाती है, डिपेंडेंसी, निर्भरता कम हो जाती है, और फैक्ट्रीज पर इनकी जो निर्भर है वो ज़्यादा हो जाते हैं, फैक्ट्रीज पर काम करने लग जाते हैं। और नहीं करेंगे ना गाँव, तुम लोगों ने देखा होगा कई बार कि किसी गाँव में औद्योगिक फैक्ट्री लग गई और वहाँ का जो मालिक है इन लोगों को नहीं रख रहा, गाँव वालों को नहीं रख रहा, तो लट्ठ लेके पहुँच जाएंगे चार पाँच, ले हमारे हमारे को ना रखेगा, बाहर के को काम दे रहा, हमारे को काम ना देगा। तो जब हमारे को काम ना मिल रहा तो बाहर के को हम काम क्यों करने दें। तो ऐसी ऐसे लोग जब एकदम से इकट्ठे हो गए, उतावले हो गए, मतलब गुस्से में पहुंच जाते हैं ना, तो इस इसको इसको ये सारी चीज़ पहले पता होती है कि ये लोग मुझ पर भड़क जाएंगे, मार लेंगे, कहीं रास्ते में मार लेंगे, कहीं घेर के मार लेंगे, चार पांच लठ लट्ठ मुझ पर पड़ गए, मर मरा जाऊंगा मैं। तो इन्हें ये काम पहले दे देता है कि तुम ही काम कर लो भैया, मुझे तो काम करवाना, बात खत्म, पैसा देना है। तो उस गांव के लोग ही क्या करने लगते हैं, इस फैक्ट्री में काम करने लग जाते हैं। तो अब ये गांव कैसे बन जाता है, औद्योगिक गांव बन जाता है। बोलो इतनी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? अगर आ गई है तो लाइक कर दो जल्दी फटाफट और शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई है तो अब देखो बेटा, गाँव की विशेषताओं पर थोड़ी सी नज़र डाल लेते हैं। देखो सभी जानते हैं इन विशेषताओं के बारे में, सभी जानते हैं, लेकिन थोड़ा सा टेक्निकल रूप से हम समझने की कोशिश करेंगे कि गाँव क्या होता है, गाँव की विशेषताएं क्या होती हैं। बेटा प्रकृति प्रकृति से निकटता रखते हैं गांव के लोग। अरे जाहिर सी बात है यार, जब खेती करेंगे, कृषि करेंगे, तो जब उनके पास कृषि है तो कृषि में क्या होती है, प्रकृति तो होती है, नेचुरल चीज़ें तो होती हैं, खाना पीना सब उनका नेचुरल हो जाता है। वो साफ साफ हवा लेते हैं, प्योर ऑक्सीजन लेते हैं, बिल्कुल पेड़ के नीचे खटिया डाल के बैठे हैं आराम से, चप्पो वो क्या कहते हैं उसको, चौपाल, चौपाल बना के बैठते हैं। तो जब चौपाल बना के बैठते हैं किसी पेड़ के नीचे तो उनको ताज़ी ताज़ी हवा मिलती है, नेचुरल चीज़ें उनको मिलती हैं। किसी को आ, कई बार होता है क्या है कि गांव में आम के पेड़ लगे हुए हैं, नुक्कड़ पे आम का पेड़ लगा हुआ है, तो आम के पेड़ पे आम उतर रहा है, अब उनको क्या खाना है, आम खाना है, अमिया खानी है, तो वो तोड़ के खा लेंगे, नेचुरल है, बात खत्म। अगर आम का सीजन है तो तोड़ के खा लेंगे, अमरूद है तो अमरूद तोड़ के खा लेंगे। जिनका सीजन चल रहा होता है वो तोड़ तोड़ के खाते रहते हैं, बड़े मस्त एकदम जीवन जीते हैं। तो प्रकृति से निकटता किसकी ज़्यादा होती है, तो गांव के व्यक्ति की प्रकृति से निकटता होती है। अब बच्चे ये क्वेश्चन कैसे पूछेगा कि बताइए इस क्वेश्चन को कैसे बनेगा, मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। क्वेश्चन ये देगा कि निम्नलिखित में से कौन सी गांव की विशेषता है। चार ऑप्शन मिलेंगे। पहला मान लो यही मिल गया कि प्रकृति से निकटता, दूसरा ऑप्शन मिलेगा कि भीड़ भाड़ ज़्यादा होती है, प्रदूषण ज़्यादा होता है, शोर शराबा ज़्यादा होता है। तो तीन ही तो गलत हो जाएंगे ना, भीड़ होती ना शोर शराबा, ना ही ट्रैफिक ज़्यादा होता है, है ना, ना तो ट्रैफिक ज़्यादा होता है, ना प्रदूषण ज़्यादा होता है, ना ही भीड़ भाड़ होती है। तो वहाँ क्या है, वहाँ प्रकृति से निकटता है। ये ऑप्शन आपको पहले ही मिल जा रहा है, तो इसी को फटाफट से लगा देना। जानते सभी हैं, बस थोड़ा सा समझना है, चीज़ों को समझना है कि कैसे सवाल बन रहा है, समझ गए। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा टॉपिक क्या है कि गांव की विशेषता क्या हो सकती है, आकार छोटा हो सकता है। वह भैया इनकी परिभाषा ना लिखनी, इनकी परिभाषा कुछ नहीं, बस ये टॉपिक देख लो तुम, हेडिंग देख लो, और हेडिंग से तुम्हें बहुत सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएंगी कि आकार कैसा होता है गांव का। छोटा होता है भाई, छोटा सा गांव होता है भाई, प्यारा सा गांव होता है ना, छोटा सा गांव है, इसमें चार, चार मोहल्ले हैं और चार मोहल्लों में दस दस घर हैं, तो दस दस घर हैं यानी चालीस घर पचास घर शहरे होते हैं पूरे एक गांव के अंदर। तो आकार क्या है, छोटा होता है और बड़ा प्यारा सा लगता है जब ये लोग आपस में एक दूसरे को बाई फेस जानते हैं, ओ उसका लौंडा है, और उसका लड़का है, अच्छा बहुत अच्छी बात है भाई, तो एक दूसरे को जानते हैं। अब मान लो जैसे होता है तुम्हारे गाँव में अगर कोई बाहर का व्यक्ति आ जाए, अजनबी जो शहर से या किसी दूसरे गाँव से घूमने आया है, तो लोग देखते पहचाने भाई अपने गाँव का तो ना है वो, अपने गाँव का ना कौन है वो पूछिए जरा। अगर किसी के साथ होगा गाँव वाले के साथ तो कोई कुछ ना दिक्कत, लेकिन अगर किसी के साथ ना हो के अकेले घूम रहे, चार चक्कर मार दिए ना तुम्हारे आसपास, तो तभी उसे रोक के पकड़ के पूछ लोगे भैया कौन है तू, कैसे घूम रहा है, कौन है भाई, कहाँ से आया, तो सारी बातें पूछ लेंगे। तो आकार छोटा होता है तभी तो जानना है, शहर में किसे मतलब, शहर के किसी को मतलब ना। आगे देखें, परिवार में एक रूपता होती है। अब बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक और बड़ा प्यारा सा टॉपिक है ये, तो तुम्हें एकदम खटाक से समझ में आएगा कि परिवार में एक रूपता होती है, कैसे होती है, यूनिटी कैसे होती है वो देखो भाई। परिवार में मान लो चार फैमिली हैं, चार अलग अलग भाई हैं, और चारों भाई एक दूसरे से ना बोलते, ना ये इससे बोलता ना ये इससे बोलता, कटी पे रहते, चारों कटी पे रहते एक दूसरे की, और एक दूसरे से ना बोल रहे। लेकिन होवे क्या, होवे हो कि अगर दूसरे परिवार का कोई व्यक्ति, चाहे वो तीन हो या पचास हो, जितने भी हो उससे फर्क नहीं पड़ रहा, छः भी है ना तब भी कोई दिक्कत नहीं, अगर इन दोनों परिवारों में आपस में गुटबाजी हो जाए, लड़ाई हो जाए, तो चारों ही जो आपस में ना बोल रहे ना, ये अपनी दीवारें खत्म करके, अपनी दीवारें खत्म करके बाहर वाले को एकदम ओए बोल मत जाइए भाई है मेरा, समझ गया, बोल मत जाइए भाई है मेरा, ये चार जो हैं आपस में एक हो जाएंगे, एक रूपता इनके अंदर है, यूनिटी इनके अंदर है, तो बाहर का व्यक्ति इनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जाहिर सी बात है भाई, चार भाई एक साथ हो गए, कोई नहीं बिगाड़ सकता कुछ, ना ये तो इन ये छह बिगड़ेंगे आपस, ना ये इन छह का कुछ बिगाड़ सके ये चार, ना इन चार का ये छह बिगाड़ सके, कोई एक दूसरे का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अंदर अंदर चाहे एक दूसरे के दुश्मन क्यों ना हो, उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एक रूपता प्रेम जो होता है वो मन में बसा रहता है हमेशा। वो थोड़ी बहुत मनमुटाव हो सकता है कि चारों में कटी चल रही है, लेकिन अधिकांशता कटी नहीं होती है भाई, एक दूसरे से बातचीत ये कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो एक दूसरे को जानना, ये तो वही वाला टॉपिक आ गया, आकार छोटा है तो एक दूसरे को जानते हैं सब लोग, भाई तू कौन है, तू उसका, उसका लड़का है, तू किसका लड़का, तू कालू का लड़का है, ठीक है, तू कालू का लड़का है, तू बादशाह का लड़का है, एक दूसरे को भी जानते हैं। तो एक दूसरे को जानने की प्रवृत्ति जो होती है वो गाँव की विशेषता है और गाँव के लोगों की होती है। उसके बाद देखें धर्म एवं रूढ़ियों व पर्दा प्रथा, तो देखो धार्मिक को ज़्यादा मानते हैं, धार्मिक को मानते हैं कौन ज़्यादा, गांव के लोग। देखो एक कुरीति हम पढ़ाएंगे तो कुरीति में क्या होता है, कुरीति में क्या होता है कि गांव के लोग थोड़े कम शिक्षा वाले होते हैं, उनको मतलब हाई एजुकेशन तो नहीं मिल पाती, लेकिन शिक्षा है थोड़ी बहुत है, संस्कृति अच्छी होती है, शिक्षा को हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा कमजोरी हमें देखने को मिलती है गाँव के क्षेत्र में। तो जब जहाँ गाँव में या जहाँ भी शिक्षा का अभाव होता है वहाँ धार्मिक भावनाएँ ज़्यादा होती हैं लोगों में, समझ गए, जहाँ शिक्षा का अभाव होता है वहाँ धार्मिक भावनाएँ ज़्यादा होती हैं। ये मेरा स्टेटमेंट है, मेरा मानना है ऐसा, और ऐसा है भी, फैक्चुअल भी है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें मैंने स्टडी करी तब मुझे देखने को मिला कि जहाँ शिक्षा कम होती है वहाँ धर्म ज़्यादा बढ़ चढ़ कर बोलता है, वहाँ चीज़ें धार्मिक ज़्यादा रूप से प्रभावी होती हैं, है ना। तो धर्म जो है वो कहाँ देखने को मिलता है? ज़्यादातर गाँव में देखने को मिलता है। अगर कोई धर्म के ऊपर बोलेगा तो बर्दाश्त नहीं, किसी की खैर नहीं है, ठीक। उसके बाद रूढ़ी व पर्दा प्रथा। रूढ़ी, रूढ़ी का मतलब यह है कि प्राचीन चीज़ें ज़्यादा मानते हैं। पर्दा प्रथा की वजह से होता है ना कि कोई खाली बाल्टी लेके निकल जाए सामने, अरे खाली बाल्टी लेके निकल गया, अब काम शुभ नहीं होगा। हाँ, कोई रास्ता काट, अरे रास्ता काट गया, अब ये काम सही नहीं होगा। तो परात वरात लेके निकल गया खाली, तो काम सही नहीं होगा। तो ये रूढ़िवादी विचारधारा है, तो इनको नहीं मानना चाहिए, जबकि गलत है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। धर्म जहाँ शिक्षा ज़्यादा होती है वहाँ धर्मा धार्मिक चीज़ें कम हो जाती हैं ऑटोमेटिकली। और पर्दा प्रथा, पर्दा प्रथा, ओ फलाने की बहू ने पर्दा ना कर रखा, मुंह दिखा रही है अपना सब में, ओह ये देखो साड़ी वाड़ी तो पहनने के लिए है ना, सूट सलवार में घूम रही। तो ये सारी चीज़ें क्या है, पर्दा प्रथा है। तो पर्दा प्रथा क्या कि उसकी मतलब होता क्या है कि एक अगर महिला है तो वो महिला खुद ही पर्दा प्रथा ज़्यादा करती है कि सामने से उसके पति से बड़ी उम्र का कोई व्यक्ति अगर आ रहा है तो वो अपना मुँह पहले से छुपा लेती है, पर्दे उसके ढक लेती है। हालांकि ये पर्दा प्रथा बहुत कम होती जा रही है, जैसे जैसे शिक्षा बढ़ती जा रही है हर जगह, वहाँ धर्म, रूढ़ी, पर्दा प्रथा ये थोड़ी कम होती चली जा रही है। लेकिन ये गाँव की विशेषता है, बच्चे ध्यान रखें, ये गांव की विशेषता है कि पर्दे करने वाले लोग, पर्दे करने वाली महिलाएं कहाँ मिलती है? गांव में मिलती हैं। रूढ़िधारी विचारधारा वाले लोग कहाँ मिलते हैं? गांव में मिलते हैं। धर्म से ज़्यादा लगाव रखने वाले लोग कहाँ मिलते हैं? गांव में मिलते हैं। ये बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? उसके बाद देखें संयुक्त परिवार प्रणाली, ये बिल्कुल सेम वही वाला है कि परिवार में एकरूपता, संयुक्त परिवार लेके चलते हैं सब लोग। भाई परिवार में अगर चार लोंडे ना तो एक ही हवेली में चार रह रहे होंगे, भले से चारों का खाना अलग अलग बनता हो, लेकिन किसी दिन अगर स्पेशल बनना है ना या बाहर के लोग की दावत करनी तो चारों एक साथ मिलकर खाना बना लेते हैं। ये एक रूपता या संयुक्त परिवार की प्रणाली होती है, ठीक है। एक होता है जजमानी प्रथा, इसके साथ बात को खत्म करते हैं आज की इस वीडियो में। जजमानी प्रथा को समझ लें और फटाफट से इस वीडियो को शेयर भी करना भैया, तुम लोगों को पसंद आ रही है तो शेयर भी कर दो, लाइक भी कर दो और कमेंट करके मुझे बता दो कि कैसे ये वीडियो तुम्हें अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है। जो भी तुम्हारा डाउट है वो पूछ सकते हो। टेलीग्राम चैनल पर तो एमसीक्यूज में कराऊंगा ही कराऊंगा। अब जजमानी प्रथा क्या होती है? जजमान, जजमान साहब को जानते हो ना, जजमान। देखो पहले क्या हुआ करता था, पहले देखो एक होता है पंडित, पंडित एक होता है नाई, इसके बारे में तो जानते हो ना, पंडित नाई। पहले क्या हुआ करता था कि पंडित हवन पूजन करता था लोगों के घरों में, अब तो ये चीज़ें कम हो गई हैं। और बदले में क्या लेके आता था? अनाज लेके आता था, क्योंकि कहा जाता है कि पंडित के पास ज़्यादा ज़मीन तो होती नहीं, और जब ज़मीन नहीं होती तो वो बेचारा क्या करता है, पूजा कर करके अपने घर में अनाज इकट्ठा करता है, अपने बीवी बच्चों को पालता है। वैसे ही नाई का सिस्टम होता था कि पहले लोग बाल कटवाते थे या दाढ़ी बनवाते थे तो उसे महीने पे या छः महीने में उसको एक बार कह देते थे कि भाई तू हमारे यहाँ से इतना कुंटल या इतने किलो अनाज ले आइए। अब परिवार के हिसाब से बांध लेता था नाई, ये भी पाँच किलो दस किलो परिवार से, प्रति परिवार से, कि तुम्हारे परिवार में पाँच जने हैं और पाँच जने अगर दाढ़ी बनवाएंगे महीने में या बाल कटवाएंगे महीने में, तो जब बाल कटवाएंगे तो एक व्यक्ति के अगर दस रुपये लग रहे हैं तो भैया पचास रुपये तुम्हारे घर से आने हैं मुझे, है ना। छः महीने में कितने हो जाएंगे, छः पंजे तीन सौ रुपये हो जाएंगे। तो तीन सौ रुपये या चार सौ रुपये या पाँच सौ रुपये का जो अनाज है वो तुम्हारे घर से मैं ले लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। वो अपने सब मैथमेटिक के हिसाब से दिमाग लगा के पहले क्या करते थे, बांध लिया करते थे अनाज वगैरह ना, होता था हमारे यहाँ भी होता था, हमारे यहाँ से हमने देखा जब छोटे थे, लेकिन अब ये चीज़ें नहीं होती हैं, ये चीज़ें ख़त्म हो चुकी हैं। तो जजमानी प्रथा और ये जजमानी प्रथा का महत्व यही है कि लोगों को जजमान मानना। जैसे पंडित है तो पंडित क्या है, जजमान है, और पंडित के अलावा जो बाकी लोग हैं वो जजमानी हैं। नाई क्या है, नाई जजमान है, बाकी लोग क्या है, जजमानी हैं। तो जो जजमानी प्रथा है वो यही है कि बदले में क्या देना, कोई सामान देना, सामान देना, थोड़ी इज्जत रखना एक दूसरे की, यार ये पंडित साहब हैं, अरे भैया पंडित जी हमारे यहाँ हवन करना तो आ जाइए। तो ये जजमान है, जजमान क्या कर रहे हो आजकल, जजमान, जजमान, उनको जजमान कहा जाता था। तो ये बात समझ में आ गई, जजमानी प्रथा भी किसकी विशेषता है, गांव की विशेषता है। I hope बेटा ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। अगर समझ में आई है तो इस वीडियो को लाइक कर देंगे फटाफट से, और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपने शेयर नहीं किया तो मैं नाराज़ हो जाऊंगा तुम लोगों से, बता रहा हूँ। चलो ठीक है, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम, और ध्यान से आप लोग पढ़ाई करते रहें। इनसे रिलेटेड एमसीक्यू का क्वेश्चन वीडियो, एमसीक्यू का वीडियो मैं कल आपको प्रोवाइड कराऊंगा, उस वीडियो को आप जरूर देखिएगा ताकि आपको समझ में आए कि कैसे कैसे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में बने थे। और हमारे पास अभी बहुत टाइम है लेखपाल बनने के लिए, लगभग अप्रैल से पहला पेपर ना होने का टेंशन ना लियो। अप्रैल तक Gramin Parivesh दो बार पढ़ लोगे तुम, इतना बड़ा ना है, इतना बड़ा टॉपिक ना है, और सब तुम्हारे से जुड़ी हुई चीज़ें। बस थोड़ी जो टेक्निकल चीज़ें हैं, जैसे क्या है, कोई Gramin vikas के लिए योजना है, कितनी योजना, कितना खर्च आया, किसने शुरू करी, कब शुरू की, कि, किन किन को लाभ मिला, कहाँ से शुरू हुई, वो क्वेश्चन थोड़े से डिफिकल्ट होते हैं, तो उनकी भी टेंशन ना लो, सब कराऊंगा, चिंता की कोई बात नहीं है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तभी सभी के लिए जितने भी लोग हैं लाइव, बहुत अच्छी बात है, सब लोग दिखा रहे हैं, दिख रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। All the best, all the best. चलिए चलिए चलिए, मिलते हैं, बाय बेटा, ठीक है, बाय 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 बाय।